गुड मॉनिंग स्टूलेंट आज हम क्लास थर्ड में चेप्टर नमबर एट समझदार बंदर की रीडिंग को आगे बढ़ाएंगे कलम ने आपके इसकी रीडिंग यहां से करा दी थी ठीक आप इसी को हम आगे बढ़ाएंगे सभी बच्चे अपनी अपनी बुक ओपन करेंगे और रीडिंग करेंगे साथ की साथ अफ्रीका में कई जाती के बंदर पाएं जाते हैं उनमें एक का नाम गोरिला एक का नाम है गोरिला कोई कोई गोरिला आदमी के समान बड़े शरीर कहा होता है गोरिले बड़े बलवान और दिखने में भी बहुत बहानक होते हैं और है बेटा होते हैं ये घने जंगलों में रहते हैं ये बड़े ही हिंसक, हिंसक यानी की मार पीट, लड़ाई, आधिकरने वाले हिंसक सुभाव के होते हैं जिस जंगल में ये रहते हैं, उनमें कोई नहीं जाना चाता जिस जंगल में ये रहते हैं गोरिला, उसमें कोई भी जाना नहीं चाता कभी कभी हाती इनके छेतर में बादाम खाने को आ जाते हैं उस समय ये पेडों की डालियों से उनकी सूंड पर ऐसी मार मारते हैं की हाती घवरा कर भाग जाते हैं भगवान श्री राम चंद्र जी के पास बंदरों की भूट बढ़ी सेना थी हन्मान जी उस सेना में श्री राम के सर्वप्रिये मुखिया थे शर्वप्रियai यानि सबसे प्यारे हन्मान आजे के कारण कुछ लोग बंदरों को भी हन्मान कहकर पुकारते हैं। वच्छो यह आपका चैप्टर हो गया कम्प्लीट। आज की क्लास में इतना ही आज का होमवक है। आप चैप्टर रीड। रीड चैप्टर। फिर मिलेंगे। थैंक्यू।